जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का UTKARSH ACADEMY KHILCHIPUR के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। इस वीडियो में हम लोग delhi police constable exam 2023 के लिए वेरी मोस्ट और इम्पोर्टेंट जीके एंड जीएस के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। प्यारे साथियों, आज हम लोग पांचवा पार्ट डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमारे चार पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं। बिल्कुल सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस क्लास में लिए गए हैं और बिल्कुल छोटा सा क्लास होने वाला है, इसलिए लास्ट तक आपको पूरी क्लास को ध्यानपूर्वक देखना है। यकीन मानिएगा एग्जाम के लिए आपके लिए ये क्लास बहुत हेल्प करेगी। इस क्लास इस क्लास का पीडीएफ आप डेली हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे आपको सभी क्लास का नोटिफिकेशन तुरंत मिल पाएगा। आज का पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में आने वाले पहले यूरोपीय थे। चार ऑप्शन आपको सभी क्वेश्चन में दिए जाएंगे, ब्रिटिश, पुर्तगाली, डच और फ्रेंच। तो भारत आने वाले पहले पुर्तगाली यानी यूरोपीय का नाम आपको याद रखना है, पुर्तगाली थे। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में भारत के रास्ते, समुद्र के रास्ते भारत पहुंचने वाला पहला यूरोपीय आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन भारत के वर्तमान में महान्यायवादी हैं? तो वर्तमान में जो भारत के महान्यायवादी हैं उनका नाम आपको आर वेंकट रमणी याद रखना है। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर एग्जाम में पूछ ले कौन से नंबर के महान्यायवादी है तो फिर आप सोलहवें नंबर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित नेताओं में से किसे महात्मा गांधी ने आधुनिक भारत का निर्माता कहा है? तो याद रखिएगा, आधुनिक भारत का निर्माता महात्मा गांधी ने बाल गंगाधर तिलक को कहा था। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, दिल्ली सल्तनत काल में भूमापन के लिए प्रयुक्त पद क्या था? भूमापन के लिए प्रयुक्त पद दिल्ली सल्तनत काल में आपको याद रखना है महा मसाहत। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर इस प्रणाली को अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू किया था। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, निम्न में से किस संगठन की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर आप याद रखिएगा। अच्छा, अगर एग्जाम में पूछ ले आर्य समाज के संस्थापक कौन थे तो स्वामी दयानंद सरस्वती आपको याद रखना है। और थियोसॉफिकल सोसाइटी इसके संस्थापक अगर एग्जाम में पूछ ले तो हेलेना ब्लावास्की और हेनरी स्टील ऑलकॉट आपको याद रखना है। और रामकृष्ण मिशन तो आप सभी जानते हैं, स्वामी विवेकानंद ने इसकी स्थापना की थी।
अगला क्वेश्चन हमारे पास है, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग में लोग किसका विरोध करने के लिए एकत्रित हुए थे? तो 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था और इसमें याद रखिएगा रोलेट एक्ट का विरोध किया गया था। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात याद रखिएगा, प्लासी का युद्ध कहाँ लड़ा गया था? तो प्यारे साथियों प्लासी का युद्ध आपको बंगाल याद रखना है। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। और प्लासी के युद्ध की डेट आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, आपको याद रखना है तेईस जून, और उसके बाद सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध लड़ा गया था, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। अगला क्वेश्चन है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ पर स्थित है? तो प्यारे साथियों अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सितंबर 2022 में फ्रांस के शीर्ष नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से किसे सम्मानित किया गया? तो फ्रांस का अगर शीर्ष सम्मान आपसे पूछ ले तो नाम भी याद रखिएगा, Knight of the Legion of Honour, और इसे सम्मानित किए गए याद रखिएगा स्वाति पिरामिल। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और स्वाति पिरामिल से आपको याद रखना है 2006 में इन्हें फ्रांस का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसका नाम है Knight of the Order of Merit, इससे भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से आदिल शाही वंश के मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा कौन सा है? तो मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा गोल गुंबज आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। एग्जाम के अंदर गोल गुंबज कहाँ पर है ये भी पूछ लिया जा सकता है, तो कर्नाटक के बीजापुर में पड़ता है गोल गुंबज, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, पद्मश्री पुरस्कार प्राप्तकर्ता गुरु अमू अमूबी सिंह ने निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली में अपने महत्वपूर्ण योगदान के लिए पुरस्कार से सम्मानित हुए थे? तो अमूबी सिंह आपको याद रखिएगा मणिपुरी नृत्य शैली से इनका संबंध था। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो याद रखिएगा विश्व बैंक की स्थापना 1944 में हुई थी। ऑप्शन नंबर तीन इसका आपको सही जवाब याद रखना है। और विश्व बैंक का मुख्यालय एग्जाम में पूछ लेता है तो वाशिंगटन डीसी आपको याद रखना है जो अमेरिका में पड़ता है।
अगला क्वेश्चन है हमारे पास, स्कॉर्पियन किक ये किस खेल से संबंधित है? तो स्कॉर्पियन किक का संबंध आप फुटबॉल याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर चार। अगला क्वेश्चन हमारे पास है नेक्स्ट, बिहार में ऑपरेशन प्रहार किससे संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा शराबबंदी से, यानी ऑपरेशन प्रहार का संबंध शराबबंदी से बिहार में है। और इसका उद्देश्य आपको याद रखना है, कोई व्यक्ति शराब या नशीला पदार्थ के नशे में पाया जाता है तो उसे तत्काल गिरफ्तार करके निकटतम कार्यकारी मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया जाएगा। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तीस्ता नदी का स्रोत निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो प्यारे साथियों, तीस्ता नदी का स्रोत आपको याद रखना है सिक्किम राज्य में, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, हंटर आयोग अठारह सौ बयासी औपनिवेशिक भारत में किसके विकास से संबंधित था? तो हंटर आयोग अठारह सौ बयासी का संबंध याद रखिएगा शिक्षा के विकास से था। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हड़प्पा की मोहरों पर किस जानवर को उत्कीर्ण किया गया था? तो हड़प्पा की मोहरों पर आपको याद रखना है एक जानवर का नाम है इकसिंगा, यूनिकॉर्न आप याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, नीति आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। तो नीति आयोग का गठन आपको याद रखना 2015 में हुआ था और ये योजना आयोग के स्थान पर लाया गया। और नीति आयोग का याद रखिएगा मुख्यालय नई दिल्ली में है और इस नीति आयोग में नीति का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछ लेता है, तो national institution transforming in India आपको याद रखना है। हिंदी में इसका पूरा नाम है भारत परिवर्तन संस्थान। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, केंद्र सरकार ने सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती के लिए किस योजना को मंजूरी दी है? तो केंद्र सरकार ने सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती के लिए याद रखिएगा अग्निपथ योजना को मंजूरी दी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। अग्निपथ योजना आप सबने सुना होगा, अच्छे से समझा होगा। इस योजना के तहत भर्ती किए गए सैनिकों को चार साल के बाद सेवा से मुक्त कर दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य था? तो भारतीय राज्य हैदराबाद आपको याद रखना है, ये अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य था। ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब आप याद रखिएगा। तो प्यारे साथियों, वेरी मोस्ट और इंपॉर्टेंट टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन की सीरीज जो चल रही है ये आपकी एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण साबित होगी, इसलिए पर डे इस सीरीज को आप जरूर वॉच किया करें। थोड़े से समय में तीन सौ साठ डिग्री पर डे रिवीजन आपको यहाँ पर कराया जाता है। मिलेंगे इस नेक्स्ट वाले सेशन में, पढ़ते रहिएगा।
जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।